ज्योतिष एक विज्ञान है और इसे गहराई से समझा जाए तो जीवन में बदलाव संभव है। तो आइए मैं करूंगी आपकी हर समस्या का समाधान। जिस प्रकार हर रास्ते पे कोई ना कोई परेशानी होती है, वैसे ही हर परेशानी का कोई ना कोई रास्ता जरूर होता है। इसीलिए परेशानियों से न घबराइए, उन परेशानियों का रास्ता ढूंढने का प्रयास कीजिए। नमस्कार, मैं nidhi shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ 31 जनवरी बुधवार का दैनिक राशिफल। सबसे पहले आ जाते हैं आज के पंचांग पर। तो माघ मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि आज है, जो कि प्रातःकाल ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद षष्ठी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। हस्त नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि रात्रि एक बजकर आठ मिनट तक रहेगा। उसके बाद चित्रा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज कन्या राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। आनंद योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड सुबह दस बज के तीस मिनट से दोपहर बारह बजे तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर बारह बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दिशाशूल आज उत्तर दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो तिल खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। अब आपको मैं बता दूं कि पेड़ के बिना हमारे जीवन में सभी समस्याएं हो सकती है। हमारा जीवन अधूरा सा है, क्योंकि पेड़ ही हमें ऑक्सीजन देते हैं, पेड़ पेड़ हमें प्राण वायु, जीने की प्रेरणा देते हैं, जीने की वायु देते हैं। तो पेड़ों का होना बहुत आवश्यक है। पर यदि ये पेड़ आप अपनी राशि के अनुसार लगाएं तो आपके जीवन में उन्नति और प्रगति के मार्ग बढ़ जाएंगे, ज़्यादा लाभ मिलेगा और परेशानियां कम हो जाएगी। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ राशि के अनुसार आप कौन से पेड़ अपने घर में लगाएं या अपने घर के आसपास लगाएं और उनकी देखभाल करें, जिससे आपकी उन्नति के रास्ते खुल सके। तो मेरे साथ वीडियो के अंत तक आप बने रहिए। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन सोच समझकर कोई भी डिसीजन लें, कोई भी जल्दबाजी आपको करने की आवश्यकता नहीं है। शांति और धैर्य से जितना आप काम कर सकते हैं वो कार्य जरूर आपको करना चाहिए। आज के दिन शत्रुओं की संख्या में वृद्धि हो सकती है, इसीलिए ऐसे प्रतिद्वंदियों से थोड़ा सा सावधान होकर आपको अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। आज के दिन कार्य क्षेत्र में अच्छी उन्नति और प्रगति करते हुए दिखाई देंगे। वहीं भाग्य आपका साथ देगा और कोई विशेष कार्य में सफलता मिलेगी। इस राशि के लोगों को लाल चंदन, अनार और बरगद के पेड़ लगाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं वृषभ राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन करियर को लेकर समस्याएं उत्पन्न कर सकता है। विद्यार्थी वर्ग यदि पढ़ाई में कुछ सपने बुनकर बैठे हैं या फिर कोई निर्णय का इंतजार कर रहे हैं तो आज थोड़ी सी निराशा उत्पन्न हो सकती है, पर ये निराशा आपकी ही पढ़ाई में किसी न किसी प्रकार की कमी को प्रदर्शित करती है, इसीलिए निराश बिल्कुल भी नहीं होना है। और जो गलतियां आपने पहले की है उन गलतियों को सुधारते हुए अगर आप आगे बढ़ेंगे तो आज नहीं तो कल आपको सफलता जरूर प्राप्त होगी। संतान को लेकर थोड़ी चिंता हो सकती है, इसलिए आज के दिन आपको अपनी संतान पर भी नज़र रखनी चाहिए। वैसे नौकरी पेशा लोगों को मन चाहिए ट्रांसफर मिल सकती है। इस राशि के जातकों को जामुन और बबूल के पेड़ लगाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके सुख सौभाग्य और समृद्धि को कहीं ना कहीं चोट पहुंचाता हुआ दिखाई देगा। यानी आज के दिन आर्थिक समस्याएं अचानक से आ सकती है और उनकी वजह से सुखों में थोड़ी सी कमी आप महसूस करेंगे, पर आपको घबराने की जरूरत नहीं है। मैं हमेशा बोलती हूँ, चुनौतियां हमें आगे बढ़ने का हौसला प्रदान करती है। आप भी अपने आत्मबल के दम पर आगे बढ़ते चले जाइए। ये चुनौतियां अपने आप छोटी होती हुई चली जाएगी और उन्नति के मार्ग और अधिक गहरे और बड़े होते चले जाएंगे। आज के दिन माँ के साथ संबंधों को थोड़ा सा तोल मोल कर निर्वहन करें, उनकी आज्ञा की अवहेलना बिल्कुल भी ना करें और उनसे बहस बिल्कुल भी ना करें। इस राशि के लोगों को शीशम और बांस के पेड़ लगाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज आपके छोटे भाई बहनों का आपको मॉरली सपोर्ट देखने को मिलेगा, परंतु उनसे किसी भी प्रकार का विवाद आज के दिन उत्पन्न न करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आज के दिन मित्रों का साथ और सहयोग मिलेगा। हॉबी से रिलेटेड कार्यों से आप अच्छी सफलता हासिल करेंगे और व्यापार में आप अच्छी उन्नति करते हुए दिखाई देंगे। इस राशि के लोगों को अपने आसपास औषधीय पौधे जैसे तुलसी, नीम आदि लगाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं सिंह राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन कुटुंब में कोई किसी प्रकार के अशुभ समाचार आपको कुटुंब से प्राप्त हो सकते हैं। अपने मन को धैर्य बंधाते हुए अपने जीवन में एक तटस्थता के साथ आपको आगे बढ़ना होगा। आज के दिन किसी भी काम में लापरवाही बिल्कुल भी ना करें और आज के दिन आपको फ्रंट फुट पे आने की अपेक्षा बैक फुट पे रहकर अपने कार्यों को करना चाहिए, क्योंकि फ्रंट फुट पे आएंगे तो वो कार्य आप नहीं कर पाएंगे और उस वजह से नुकसान की स्थितियां बढ़ सकती है। सिंह राशि वालों को लाल रंग के फूल वाले पेड़ लगाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आपको बिना बोले शांत रहकर अपने कार्यों को करना है। कितना भी क्रोध आए, किसी पर भी क्रोध आए, आपको उस क्रोध को पी लेना है। वही आपकी सहनशीलता को बढ़ाएगा। आज के दिन आपको कोई भी रिस्की काम में हाथ नहीं डालना चाहिए। अधिकारियों की अवहेलना ना करें, वरना नौकरी पर आंच आ सकती है। रिश्तों में भी तालमेल बनाकर रखें। हालांकि ददियाल पक्ष से थोड़े से रिश्तों में खटास उत्पन्न हो सकती है, इसीलिए आज के दिन शांत रहकर अपने मन को धैर्य बंधाते हुए आगे बढ़ें। कन्या राशि के जातकों को शीशम के पेड़ लगाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके मान सम्मान को बढ़ाता हुआ दिखाई देगा। कुछ काम आपके अधूरे रह गए वो द्रुत गति से आज के दिन संपन्न हो जाएंगे। विदेशों से कोई भी काम करने की अपेक्षा आपको अपने ही देश में काम करना चाहिए। विदेशों से अच्छा लाभ नहीं मिलेगा। आज के दिन सतर्क रहकर आगे बढ़े। किसी भी अजनबी से आपको धोखा मिल सकता है, उस अजनबी पर विश्वास करके आगे बिल्कुल भी ना बढ़े। तुला राशि वाले लोगों को रीठा, बेल और अर्जुन का पौधा लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन अचानक धन लाभ की स्थितियां आपके जीवन में लेकर आएगा। कुछ कार्य जो बहुत लंबे टाइम से अधूरे चल रहे थे वो कार्य आज संपन्न होते हुए दिखाई देंगे। यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। परिवार में मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा बनेगी। इस राशि के लोगों को लाल रंग के फूलों वाले पौधे लगाने चाहिए। आपके लिए अर्जुन का पौधा भी शुभ हो सकता है। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं धनु राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन पिता की आज्ञा की अवहेलना न करें, उनके स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। सरकारी कार्यों में बाधा उत्पन्न हो सकती है। आज के दिन आपको आत्ममंथन करके आगे बढ़ना चाहिए। आज के दिन अग्रेशन आपके लिए ठीक नहीं रहेगा, इसीलिए शांत रहकर अपने कार्यों को पूर्ण करने का प्रयास करें और रूटीन के कार्य ही पूर्ण करें। नए कार्यों की शुरुआत से बचें। इस राशि के लोगों को पीले रंग के फूलों के पौधे लगाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके कार्यों में अड़चन ला सकता है। नए कार्यों की शुरुआत आपको नहीं करनी है। जो युवक युवतियां आज के दिन नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनको थोड़ी सी निराशा झेलनी पड़ सकती है। आज के दिन आध्यात्मिक कार्यक्रमों में आपका मन अधिक लगेगा। परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थल की यात्रा भी संभव है। आज के दिन आप कोई विशेष कार्य करने से बचें, बस जो काम आपके चल रहे हैं उन्हीं कार्यों को पूर्ण करके आप अपने जीवन में आगे बढ़ें। इस राशि के जातकों को नीले रंग के पुष्प वाले पौधे लगाने चाहिए। शमी और आक का पौधा आपके लिए विशेष फलदायी रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके जीवन में कुछ दुविधाओं को उत्पन्न कर सकता है। आज के दिन आपको जरूरत से ज्यादा भावुकतावश किसी को भी अपनी गोपनीय बातें किसी को नहीं बतानी। आज के दिन अति विश्वास भी आपके लिए घातक साबित हो सकता है, इसलिए किसी पर भी जरूरत से ज्यादा भरोसा ना करें। अपने आत्मबल पर भरोसा करते हुए अपने कार्यों को खुद खड़े रहकर पूर्ण करने का प्रयास करें। आज के दिन जो भी कार्य आप करेंगे उसके दूरगामी परिणाम भी आपको प्राप्त होंगे, इसीलिए कार्यों को सजगता से करना बेहद आवश्यक है। आज के दिन यात्राएं करते समय सावधानी रखें और लंबी दूरी की यात्रा को अवॉइड करें। कुंभ राशि के जातकों को मदार और कदम्ब जैसे पौधे लगाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा केसरिया, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन दाम्पत्य के सुखों में खलल डाल सकता है। अपने जीवन साथी से मतभेद बिल्कुल भी ना रखें, उनसे बातचीत का रास्ता निकालें। झगड़ा करना आपके लिए बहुत खराब हो सकता है, आपके रिश्ते को नुकसान पहुंच सकता है। आज के दिन लव रिलेशनशिप में धोखा मिल सकता है, इसलिए अपने लव मेट का चुनाव करते समय सावधानी रखें। आज के दिन आपको आपकी कोई प्रिय वस्तु खो सकती है जिससे आपके मन में दुख के भाव उत्पन्न हो सकते हैं, इसीलिए अपनी वस्तुओं का विशेष रूप से ध्यान रखें। आज के दिन कोई भी नया कार्य शुरू ना करें और अगर आप नया बिजनेस शुरू करने जा रहे हैं तो स्वतंत्र रूप से करें, किसी भी पार्टनरशिप में काम करने से बचें। इस राशि के लोगों को पीले रंग के फूलों और फलों वाले पौधे लगाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा चार। तो ये है 31 जनवरी बुधवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।